दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि smartcoin में लोन के लिए अप्लाई कैसे करते हैं। तो दोस्तों अगर आप भी smartcoin एप्लीकेशन से लोन लेना चाहते हैं तो आपने बिल्कुल सही वीडियो को चुना है। इस वीडियो में आपको जो है कंप्लीट जानकारी देखने को मिल जाएगी कि इस एप्लीकेशन में किस तरह से लोन के लिए अप्लाई किया जाता है और आपको इसमें जो है कितने समय के लिए लोन मिलता है और कितना इंटरेस्ट लगता है। तो सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से एंड तक देखिएगा। और दोस्तों अगर चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो साथ में घंटी वाला बटन है उसको भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए रोजाना इस तरह की काम के इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं। तो दोस्तों मैंने जो है यहाँ पर जिनका लोन अप्लाई किया था तो उन्हें यहाँ पर जो है 2000 रुपये से लेकर 12,000 तक का जो है यहाँ पर अप्रूवल आया था। शुरुआत में जब आप इस एप्लीकेशन में लोन के लिए अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर आपको कम अमाउंट में लोन मिलता है। उसके बाद में जब आप दूसरी बार में जो है यहाँ पर उसका रिपेमेंट कर देते हैं तो आपको यहाँ पर अच्छी खासी अमाउंट में लोन मिल जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं, यहाँ पर जिनका मैंने जो है लोन अप्लाई किया था उन्हें जो है 12,000 तक का लोन मिला था, लेकिन उन्हें जो है यहाँ पर सिर्फ 7,000 रुपये की नीड थी, तो उन्होंने जो है यहाँ पर सिर्फ 7,000 का लोन लिया। तो कैसे दोस्तों अप्लाई करना है चलिए जानते हैं। तो उससे पहले दोस्तों मैं आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा कि वीडियो को एंड तक वॉच जरूर करिएगा, क्योंकि दोस्तों आप लोग जो है पूरी वीडियो को नहीं देखते हैं। उसके बाद दोस्तों आप जो है कमेंट करते हैं कि मेरे को लोन नहीं मिला है, मेरा लोन प्रोसेसिंग में चला गया है, इस तरह की आप जो है बहुत सारी कमेंट करते हैं। तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो को जो है लास्ट तक देखें। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले आपको जो अपने प्ले स्टोर पर आ जाना है। प्ले स्टोर के आने के बाद में यहाँ पर आपको लिखना है smartcoin. smartcoin लिख के जैसे आप यहाँ पर सर्च करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर एप्लीकेशन आ जाएगी। तो इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी, आप उसको वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करके जब आप इसको ओपन करेंगे तो ये आपके सामने इस तरह से आ जाएगा। अब यहाँ पर आपसे जो है परमिशन मांगता है तो आपको इस परमिशन को अलाउ कर देना है। उसके बाद में अगला पेज आपके सामने इस तरह से आ जाएगा। अब यहाँ पर लिखा है कि न्यू यूज़र साइन अप, तो आपको यहाँ पर न्यू यूज़र साइन अप के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर लिखा है साइन अप विथ गूगल, तो आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो अगला इंटरफेस आपके सामने इस तरह से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपके फ़ोन में जितने भी मेल अकाउंट ओपन होंगे वो आपको सभी यहाँ पर शो हो जाएंगे। तो आप जिस भी मेल आईडी से जो है अपना अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं आपको अपनी मेल को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में आपको जो है यहाँ पर अपना एक पिन बनाना है। जैसे कि आप जो है अपनी एप्लीकेशन को बाद में कभी ओपन करोगे तो आपसे जो है ये पिन मांगेगा, तो आपको यहाँ पर पिन बना लेना है जो आपको याद रहे। पिन बना लेने के बाद में ये आपके सामने अगला पेज इस तरह से आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको जो है अपना मोबाइल नंबर डालना है। यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर भी वेरीफाई करना होता है। तो सबसे पहले अपना यहाँ पर मोबाइल नंबर डालेंगे और गेट OTP के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। गेट OTP के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में आपके नंबर पर OTP code जाएगा। उस OTP code को आप यहाँ पर फिलअप कर देंगे।
फिलअप करने के बाद में आपसे यहाँ पर कुछ परमिशन मांगता है, तो आपको इसको जो है रीड कर लेना है। उसके बाद में एक्सेप्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एक्सेप्ट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में अगला जो पेज आएगा वो आपके सामने यहाँ पर होम पेज इस तरह से आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं गेट अप ऑफर 1 लाख रुपए, यानी कि आप जो है यहाँ पर 1000 रुपये से लेकर 1 लाख तक का लोन ले सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों अगर आप पहली बार अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर आपको कम अमाउंट में लोन मिलता है। तो लोन लेने के लिए आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है अनलॉक लोन ऑफर का, तो आपको यहाँ पर अनलॉक लोन ऑफर के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप यहाँ पर अनलॉक लोन ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको जो है कुछ परमिशन देनी होती है, तो आप यहाँ पर एग्री एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। एग्री एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको कुछ डिटेल्स को फिल करना होता है। सबसे पहले आप अपना यहाँ पर नाम डालेंगे, उसके बाद में मोबाइल नंबर डालेंगे। अगर आपके पास रेफरल कोड है तो आप उसको डाल सकते हैं, ये ऑप्शनल है, इसको आप ऐसे ही छोड़ सकते हैं। Then उसके बाद आपको यहाँ पर कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में जो अगला स्टेप आपके सामने आएगा वो यहाँ पर इस तरह से आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को डालना है, यहाँ पर अपनी जेंडर को सिलेक्ट करना है, यहाँ पर आपको अपना एड्रेस डालना है और यहाँ पर आपको अपने एड्रेस का पिन कोड डालना है जो आपके आधार कार्ड पे होता है। एड्रेस टाइप जो आपने एड्रेस डाला है कि आप रेंट पे रह रहे हो या आप इसके ऑनर हो, वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में अब आपको अपनी यहाँ पर वर्क की डिटेल को फिल करना होता है। यहाँ पर आप चूज फ्रॉम ऑप्शन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर 4 ऑप्शन मिल जाएंगे। आप सैलरीड पे काम करते हो या आप सेल्फ एम्प्लॉयमेंट हो या आप एक स्टूडेंट हो या आप कोई अदर काम करते हो। तो मैं यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयमेंट हूँ तो मैं यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयमेंट को सेलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद में आपसे यहाँ पर पूछता है एम्प्लॉयमेंट की डिटेल, तो आपको जो है एम्प्लॉयमेंट की डिटेल पे क्लिक करके अपना जो यहाँ पर काम क्या करते हो वो आपको ऑप्शन मिल जाते हैं, वो आपको सेलेक्ट कर लेना है और वर्क पैलेस का नाम यहाँ पर आपको डालना है और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में जो अगला पेज आपके सामने आएगा वो इस तरह से आ जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको जो है अपने डिटेल्स को यहाँ पर फिल करना होता है। जो आप काम करते हो, काम क्या करते हो वो डिटेल आप यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद में अपना पैन कार्ड नंबर यहाँ पर एंटर करेंगे और यहाँ पर आपकी मंथली इनकम कितनी है वो आप यहाँ पर डालेंगे और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में आपका लोन ऑफर जो है यहाँ पर अनलॉक हो जाता है। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर जिसका लोन अप्लाई किया है तो उनको यहाँ पर जो है 1000 रुपये से लेकर 12,000 रुपये के बीच में जो है लोन ऑफर हुआ है। 1000 रुपये से लेकर 12,000 के बीच में आप लोन ले सकते हैं। तो मुझे यहाँ पर जो है अप्लाई लोन now के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा, तो आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में इस लोन को लेने के लिए आपको जो है यहाँ पर 2 स्टेप को और पूरा करना होगा। सबसे पहले आप अपने यहाँ पर बैंक अकाउंट डिटेल को फिल करेंगे, उसके बाद में अपनी केवाईसी करेंगे। तो चलिए यहाँ पर जो है कंप्लीट केवाईसी के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है।
केवाईसी कर लेने के बाद में यहाँ पर आपको अपनी बैंक डिटेल को फीड करना होता है। तो सबसे पहले आप अपनी यहाँ पर बैंक अकाउंट को ऐड करेंगे, तो ऐड बैंक अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद में अपनी जो है अकाउंट नंबर IFSC code डालेंगे। उसके बाद में आपका बैंक अकाउंट जो है ऐड हो जाएगा। उसके बाद में आप अपने यहाँ पर एक सेल्फी को अपलोड करेंगे, पैन कार्ड का नंबर डालेंगे, आधार कार्ड अपलोड करेंगे। यहाँ पर आधार कार्ड नंबर जो है अपलोड लिखा है, लेकिन ये अपलोड नहीं किया जाता है। आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको जो है अपना आधार कार्ड नंबर डालना है और यहाँ पर आपको एक कैप्चा कोड दिया है, इस कैप्चा कोड को फिल करना है और एग्री एंड प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में आपके रजिस्टर्ड आधार कार्ड पे जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर एक OTP code जाएगा। उस OTP code को आप यहाँ पर फिलअप करेंगे और यहाँ पर जो है आप अपना एक 5 अंक का जो है 6 अंक का अपना ये पर कोड बना लेंगे और सबमिट के बटन पे क्लिक करेंगे। सबमिट के बटन पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर देख सकते हैं आपका लोन जो है यहाँ पर प्रोसेसिंग में चला जाता है। तो आपको यहाँ पर कुछ सेकंड का जो है वेट कर लेना है। वेट करने के बाद में आपको मैसेज आ जाएगा कि आपका लोन जो है यहाँ पर अप्रूव हो चुका है। तो उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों अगला पेज जो है आपके सामने इस तरह से आएगा। देख सकते हैं यहाँ पर लोन जो है अप्रूव हो चुका है। अब यहाँ पर आपको लोन लेने के लिए अपना ई मैंडेट ऑटो पे सेलेक्ट करना होता है, ऑटो पे सेटअप करना होता है, यानी कि जो भी आपकी EMI बनती है वो आपके अकाउंट से ऑटोमेटिक डेबिट हो जाती है। तो उसके लिए आपको रजिस्टर के ऑप्शन पे क्लिक करना है। रजिस्टर के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको साइड डिटेल दी है कि ये जो है आपके साथ किसी प्रकार का कोई भी फ्रॉड नहीं करते हैं। तो आपको यहाँ पर नीचे ऑप्शन मिलता है रजिस्टर फॉर ऑटो पे का, तो आपको इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको जो है सबसे पहले अपनी बैंक को सेलेक्ट करना है, किस बैंक का खाता जो है आप ई मैंडेट करना चाहते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर इस एरो का ऑप्शन मिलेगा, आप इस एरो के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और अपने बैंक अकाउंट को ऐड कर लेंगे। बैंक अकाउंट को ऐड कर लेने के बाद में जो अगला पेज आएगा वो आपके सामने इस तरह से आ जाएगा। अब यहाँ पर आप नेट बैंकिंग जो है इसका ऑप्शन आपको पहले ही मिल जाता है और आप यहाँ पर जो है डेबिट कार्ड से भी अपनी ऑटो पे को जो है सेटअप कर सकते हैं। तो सबसे सरल तरीका होता है यहाँ पर नेट बैंकिंग का। तो मैं यहाँ पर नेट बैंकिंग के ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। उसके बाद में आपको अपना यहाँ पर कस्टमर आईडी और पासवर्ड डालना है, कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद में आपके नंबर पर एक OTP code जाएगा, उस OTP code को आप यहाँ पर डाल देंगे। उसके बाद में आपका ऑटो सेटअप जो है यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट और लास्ट स्टेप आपका रहता है यहाँ पर लोन एग्रीमेंट का। तो आप यहाँ पर एग्रीमेंट ओपन साइन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में अगला पेज जो है आपके सामने इस तरह से आ जाएगा। अब यहाँ पर आपकी साइड डिटेल दी होगी, उसको आप रीड करना चाहते हो तो रीड कर सकते हैं। उसके बाद में आप यहाँ पर साइन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। साइन इन के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो लोन अमाउंट होता है वो यहाँ पर रेडी हो जाता है। 10 से 5 मिनट के अंदर ये जो है आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से ही आप जो है smartcoin एप्लीकेशन में लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।